दोस्तों इस वीडियो में हम दो प्रोजेक्ट की डिटेल आपको प्रोवाइड कराएंगे। पहला प्रोजेक्ट आपका Avive है। Avive का जिन लोगों ने OKX का एड्रेस दिया था उनको भी अब यहाँ पे क्लेम करना पड़ेगा, इसका यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड किया गया है। दूसरा में Qna3 जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था उन लोगों को कॉइन रिसीव होना शुरू हो गया है, उनको कैसे क्लेम करना है इसकी डिटेल भी बताएंगे। तो सीधे चलते हैं टॉपिक पे, समझते हैं कि अपडेट क्या है। सबसे पहले Qna3 का ही प्रोसेस बता देते हैं, उसके बाद OKX का प्रोसेस बताएंगे। लिंक हमने आपको टेलीग्राम पे दे दिया है, जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे, अगर आपने क्लेम वगैरह किया होगा तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया जाता है कनेक्ट वॉलेट का। इसी कनेक्ट वॉलेट पे आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करेंगे आपको अपना मेटामास्क कनेक्ट कर लेना है। अब आपको मेटामास्क वही कनेक्ट करना है जिससे आपने पर डे यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स वगैरह किए हैं। जैसे ही आप यहाँ पे कनेक्ट वगैरह कर लेंगे, कनेक्ट करने के बाद देख सकते हैं स्विच नेटवर्क करना पड़ता है, यानी अगर आपकी कोई अदर ब्लॉकचेन सेलेक्ट है तो वो BNB में या OPBNB में आपकी आएगी। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉलेट वगैरह कनेक्ट हो चुका है। अगर आपका कनेक्ट नहीं होता है तो आपको यहाँ से डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट कर लेना है अपने वॉलेट को और ये कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको जितना भी एयरड्रॉप होगा आपका प्रोसेसिंग होगा और यहाँ पे आपका शो कर देगा। अभी मेरे एयरड्रॉप्स की अगर आप बात करते हैं तो मुझे टोटल यहाँ पे छः कॉइन मिले हैं ओनली। बहुत सारे यूजर्स को इन्होंने एयरड्रॉप दिया ही नहीं है। जैसा कि इन्होंने कहा है कि हंड्रेड के एक्टिव यूजर्स थे उन्हीं लोगों को हमने प्रोवाइड किया है, जबकि लोगों के पास पंद्रह सौ दो हज़ार तक कॉइन थे, लेकिन इन्होंने किसी को छः कॉइन, किसी को दो कॉइन, किसी को एक कॉइन इस तरीके से प्रोवाइड किए हैं। ठीक है, तो अभी हम क्या करते हैं, क्लेम पे क्लिक करते हैं। क्लेम पे क्लिक करेंगे, करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कंफर्म वगैरह करना पड़ेगा। कंफर्म करने के बाद में ये जो कॉइन है आपका क्लेम हो जाएगा। क्लेम होते समय आपको याद रखना है कि आपको यहाँ पे फीस देनी पड़ेगी, आपके वॉलेट में यहाँ पे BNB होनी चाहिए, लेकिन जो ये BNB लगेगी ये BNB बहुत ही कम, यानी मान के चलिए पॉइंट में, ठीक है, ये आप देख सकते हैं यहाँ जाएगा। अब आपके पास जितना भी कॉइन होगा उस हिसाब से। उसके बाद में ये जैसे ही आपका क्लेम हो जाता है, आप देख सकते हैं मेरा कंफर्म हो चुका है। अब जिस वॉलेट में आपका ये क्लेम हुआ है उस वॉलेट में आपको क्या ऐड करना है, उसी मेटामास्क में आपको क्या करना है, Qna3 का जो कॉन्टैक्ट एड्रेस है वो आपको ऐड कर लेना है। ये कॉन्टैक्ट एड्रेस मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। चलिए Qna3 का जो भी प्रोसेस था वो एंड हो चुका है। अब आते हैं Avive के ऊपर। Avive का क्या है, देखिए जिन लोगों ने यहाँ पे Avive में क्या किया था, यानी अपना wallet update change of Avive February airdrop, यहाँ पे कहा गया है कि हमारा जो यहाँ पे Avive का एयरड्रॉप है फरवरी मंथ का, इसमें हम कुछ बदलाव कर रहे हैं। Due to the need for additional time by OKX process data, तो यहाँ पे कहा गया है कि OKX के द्वारा जो डाटा यहाँ पे ऐड किया जाता है उनके यहाँ पे समय और मांगा जा रहा है। तो इनकी तरफ से कहा गया है कि उनके द्वारा समय मांगा जा रहा है और हम एयरड्रॉप आप सभी को प्रोवाइड करने के लिए तत्पर हैं और हमने आपको एयरड्रॉप प्रोवाइड करने के लिए क्या किया है, यानी जो आपका वॉलेट है वो सेलेक्ट कर दिया है। अब वहाँ पे समय लगेगा तो आप क्या कर सकते हैं, अपना टोकन क्लेम कर सकते हैं। कैसे क्लेम कर सकते हैं, Regardless of whether your selected OKX UID our direct wallet address to receive your token, please visit website. यहाँ पे कहा गया है कि अगर आपने जब केवाईसी किया होगा तो वहाँ पे आपने वॉलेट एड्रेस भी दिया होगा। अब आपने जो वॉलेट एड्रेस दिया है तो वॉलेट एड्रेस जो आपने दिया होगा वही वॉलेट एड्रेस पे आप कॉइन क्लेम कर सकते हैं। इसका क्या प्रोसेस है मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे क्या करना है। मैंने आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया है, उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो जो भी आपका Avive में ईमेल आईडी लगा हुआ है वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डाल देना है। देख सकते हैं यहाँ पे डालना है और इस ईमेल आईडी पे आपको एक ओटीपी यहाँ से सेंड करना है, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है, साइन इन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे, ये आप देख सकते हैं मेरे पास ओटीपी आ चुका है। मैं अपना ओटीपी डाल के यहाँ पे साइन इन वगैरह कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा केवाईसी वॉलेट। जब आपने केवाईसी की थी तो ये वॉलेट एड्रेस लगा था, लेकिन अगर मैं अपनी बात करूँ तो ये वॉलेट एड्रेस मेरा यहाँ पे है ही नहीं मेरे पास, ठीक है, ये वॉलेट एड्रेस है ही मेरे पास। तो अब मेरा कॉइन का क्या होगा मैं इसका भी अपडेट आपको बताऊंगा। अगर आपके पास है तो आप अपना क्लेम कर सकते हैं। क्लेम करने के लिए क्या करना है, ये आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा यहाँ पे एक्स शेयर टू विड्रोवल। अब आपको सबसे पहले इस पर क्लिक कर देना है एक्स शेयर टू विड्रोवल। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये आपको ट्विटर पे ले जाएगा और वहां पे आपकी पोस्ट शेयर हो जाएगी और बस क्लेम का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। अब आपको याद रखना है इस वॉलेट में आपको कुछ यहाँ पे आर्बिट्रम रखना है। आर्बिट्रम यानी आपको किसी भी जो यहाँ पे बड़े बड़े सेंट्रलाइज एक्सचेंज है उनमें आपको इथेरियम बाई करना है और जब आप उसको विड्रॉ करें तो वहां पे आप क्या सिलेक्ट करें, आर्बिट्रम सेलेक्ट करना है। अब जैसे ही आप आर्बिट्रम सेलेक्ट करेंगे आपका कॉइन टोटल का टोटल आपका क्लेम हो गया। अब आप उस कॉइन को कहाँ पे ले जाएंगे, मान के चलिए जो भी आपका OKX wallet है उसमें आप सेंड कर सकते हैं, तो OKX wallet में आपको सेंड कर देना है, फिर आप उसको सेल वगैरह कर सकते हैं। अब आपका जितना भी यहाँ पे कॉइन होगा वो आपका यहाँ पे शो करेगा, इतना कॉइन आपको मिला है। अब इनके भी विभिन्न यहाँ पे कारण बताए गए हैं कि इस हिसाब से आपको कॉइन दिया जाएगा, लेकिन मैं एक चीज और आप सभी को बताना चाहूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कंडीशंस इनके द्वारा दी गई हैं, इनमें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा क्लेम डेडलाइन, यानी जो यहाँ पे आपको लगभग छह से सात दिन का समय दिया गया है। छह से सात दिन का आपको यहाँ पे समय शो हो रहा है, कुछ घंटे यहाँ पे शो हो रहे हैं, ये समय है। इसके बीच में अगर आप अपना एयर ड्रॉप क्लेम कर लेते हैं तो सही है, अगर आप क्लेम नहीं करते हैं तो देख लीजिए यहाँ पे क्या बताया गया है। Participate must claim their airdrop token within seven days, यानी सात दिन का समय दिया गया है। From the start of campaign, अगर आप सात दिन में क्लेम नहीं करते हैं, any unclaimed token for remaining after the deadline will allocated to the treasury and future ecosystem development and and community activity. देखिए यहाँ पे कहा गया है कि अगर आप क्लेम नहीं करते हैं तो ये जो टोकन होगा हम फ्यूचर में जो भी यहाँ पे डेवलपमेंट करेंगे अपने प्रोजेक्ट में, उस यानी जो भी यहाँ पे प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट करेंगे उसके रिगार्डिंग इसको यहाँ पे हम सेव कर देंगे, यानी फिर आपको इस महीने का ये टोकन नहीं मिलेगा।
जब अगले महीने का टोकन आपको डिस्ट्रीब्यूट कराया जाएगा तब उस समय अगर आप फिर क्लेम कर लेते हैं तो ठीक है, अगर क्लेम नहीं करते हैं तो उसकी भी यही स्थिति होगी जो इस समय इस टोकन की यहाँ पे है। यानी अगर आप क्लेम करते हैं तो आपका सही है, अगर नहीं करते हैं तो फिर से आपका उसी जो भी यहाँ पे प्रोजेक्ट में रखा जाएगा उसमें सबमिट कर दिया जाएगा। साथ ही साथ गैस फीस की अगर बात करें तो यहाँ पे कोई ज़्यादा गैस फीस नहीं ली जा रही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं एयर ऑफ क्वांटिटी जो आपको प्रोवाइड की गई है, ये बहुत सारे यहाँ पे फैक्टर्स हैं उन पे यहाँ पे रखा गया है, क्या क्या है वो तो आप सभी जानते हैं। जो भी यूजर्स यहाँ पे एक्टिव हैं, जिन लोगों ने केवाईसी कर ली है और यहाँ पे जो भी इकोसिस्टम का फैक्टर है उसके रिगार्डिंग ये रखा गया है। अभी जिस हिसाब से यहाँ पे एयरड्रॉप चल रहा है तो हम लोगों को लगता है कि ये दो साल का जो यहाँ पे समय दिया गया है वो दस साल में कन्वर्ट हो सकता है। लेकिन आगे आने वाले समय में क्या यहाँ पे रखा जाएगा और किस तरीके से हैंडल किया जाएगा उसके लिए बने रहिए। देखते हैं कि आगे क्या अपडेट आता है। और जिन लोगों का एड्रेस नहीं मिल रहा है तो मेरे हिसाब से मैं एक ट्वीट करूंगा, उसको आपको रीपोस्ट और यहाँ पे लाइक वगैरह जरूर करना है, जिससे हम सभी का अगर एयरड्रॉप का जो एड्रेस यहाँ पे खो गया है तो उसमें कुछ यहाँ पे सहूलियत प्रदान की जाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले वहां पे प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। Thank you for watching.